Strategic change, meaning of strategic change, meaning of strategic change. अब सबसे पहले देखते हैं कि स्ट्रैटेजिक चेंज का मतलब क्या होता है। ध्यान से सुनिएगा। ऐसा चेंज जो ऑर्गेनाइजेशन में गहराई तक जाता है, डीप तक जाता है एंड लॉन्ग टर्म के लिए सस्टेनेबल होता है, वह चेंज स्ट्रैटेजिक चेंज कहलाता है। यानी कि ये कंपनी के अंदर डीपर होना चाहिए, गहराई तक होना चाहिए और ये सस्टेनेबल होना चाहिए। अगर ये ऐसा चेंज है तो ये स्ट्रैटेजिक चेंज होता है। ध्यान रखिएगा, स्ट्रैटेजिक चेंज कभी भी सुपरफिशियल नहीं होता, ऊपर ऊपर से नहीं होता। अब जब ये गहराई तक जाता है और ये सस्टेनेबल होना चाहिए, लॉन्ग टर्म होना चाहिए, तो ये इतना आसान नहीं है। तो ध्यान रखिएगा कि स्ट्रैटेजिक चेंज एक कॉम्प्लिकेटेड एंड कॉम्प्लेक्स प्रोसेस है। कॉम्प्लिकेटेड का मतलब जटिल है और कॉम्प्लेक्स का मतलब भी जटिल है। तो कॉम्प्लेक्स थोड़ा जटिल से ज्यादा है, यानी कि स्ट्रैटेजिक चेंज एक कॉम्प्लिकेटेड एंड कॉम्प्लेक्स प्रोसेस है। इसमें काफी फैक्टर के ऊपर हमें ध्यान देना पड़ेगा। हमें ध्यान देना पड़ेगा कस्टमर के बिहेवियर के ऊपर, ऑर्गेनाइजेशन के ऊपर, मार्केट के ट्रेंड के ऊपर, इंटरमीडियरीज के ऊपर, कंपेटिटर के स्ट्रेंथ एंड वीकनेस के ऊपर एंड सप्लायर के बिहेवियर के ऊपर। जब इन सारे चीजों को देख करके हमें स्ट्रैटेजिक चेंज लाना है तो ये एक बहुत बड़ा कॉम्प्लिकेटेड फैक्टर है, बिकॉज ये आसान नहीं है, ये कॉम्प्लेक्स फैक्टर है, ये जटिल नहीं है। तो जब भी स्ट्रैटेजिक चेंज जैसे वर्ड आपको एग्जाम में लिखने हो या उनको आगे डीप में लेके जाने हो, तो दो वर्ड आपने सीखा और इस वर्ड को आप जरूर लिखेंगे। ये वर्ड क्या था? Complicated and complex process. Complicated and complex process. देखिएगा, स्ट्रैटेजिक चेंज हमेशा सिर्फ शॉर्ट टर्म या मीडियम टर्म के लिए नहीं सोचता, रादर ये फोकस करता है लॉन्ग टर्म के लिए। यह फोकस करता है लॉन्ग टर्म के लिए। जब हम स्ट्रैटेजिक चेंज के बारे में सोचते हैं तो हम सिर्फ करंट ही नहीं बट आने वाले एनवायरमेंटल चेंज के बारे में भी सोचते हैं। मींस स्ट्रैटेजिक चेंज फ्यूचर को नजर में लेके होता है। तो आपने यहां जो पॉइंट देखा कि स्ट्रैटेजिक चेंज सिर्फ करंट में चेंज को प्रभाव में, स्ट्रैटेजिक चेंज सिर्फ करंट में होने वाले परिस्थितियों को नहीं देखता, फ्यूचर में ये क्या काम आएंगे ये उसके बारे में भी सोचता है। यानी स्ट्रैटेजिक चेंज दूर का सोचता है, दूर का सोच के समझ के कोशिश करने की कोशिश करता है, दूर का सोचता है। तो यानी कि जो आपने सबसे पहला कॉम्प्लेक्स, कॉम्प्लिकेटेड के बाद जो सबसे इंपॉर्टेंट वर्ड आपने सीखा स्ट्रैटेजिक चेंज में, वो देखा कि ये फ्यूचर के लिए चेंज है, आने वाले कल को देखते हुए चेंज है, आने वाले कल में ये क्या मतलब रखता है, ये उसका चेंज है, उसको समझने की कोशिश करता है। ये आप अच्छी तरह से समझिएगा। और जब आने वाले कल की बात करते हैं तो आने वाला कल किसके ऊपर छुपा हुआ है? एनवायरमेंट के ऊपर छुपा हुआ है। बिजनेस के एनवायरमेंट, बोथ मैक्रो एंड माइक्रो, दोनों ही फैक्टर को देखते हुए बात करता है। इसीलिए बात समझ में आती है कि ये स्ट्रैटेजिक चेंज एक कॉम्प्लेक्स, एक कॉम्प्लिकेटेड, एक फ्यूचर ओरिएंटेड एंड फ्यूचर के एनवायरमेंट को देखते हुए है, फ्यूचर के एनवायरमेंट को समझने के लिए है, एनवायरमेंटल फोर्सेस को देखते हुए है। तो अब आपने समझ लिया कि स्ट्रैटेजिक चेंज का मतलब क्या होता है। लेकिन स्ट्रैटेजिक चेंज को समझने के लिए और डीप पे जाएंगे, क्योंकि हमारे एग्जाम में हमें लिखना भी है। तो लिखने के लिए आपको चार कीवर्ड याद रखने हैं। ये फोर कीवर्ड क्या है? One, complex process, two, comics, three, change for future, four, environmental forces. ये चार वर्ड, वन टू थ्री फोर, ये फोर वर्ड आपको याद है तो आप स्ट्रैटेजिक चेंज का परिभाषा अपने आप ही लिख सकते हैं या स्ट्रैटेजिक चेंज के बारे में अपने आप ही लिख सकते हैं। इवन दो मैं आपको डिक्टेट करूंगा, क्योंकि हमारा एक ही थ्रस्ट एरिया है, learn to write and get exemption. अगर आपको लिखने नहीं आता तो आप एग्जाम में कुछ भी नहीं कर पाएंगे। इस बात को अच्छी तरह से समझते हैं कि हम एग्जाम में लिखेंगे तो नंबर मिलेगा, नहीं लिखेंगे तो नंबर नहीं मिलेगा। तो लिखने के लिए ये चार कीवर्ड स्ट्रैटेजिक चेंज के अंदर आपके पास होना चाहिए। और ये चार वर्ड है complex process, comics, change for future, environmental forces. Complex process, complicated process बताया हुआ है। कॉमिक्स आपने माइक्रो एनवायरमेंट में पढ़ा होगा, customer, organisation, market, intermediaries, competitor, suppliers, इनके ऊपर वर्ड आपको जोड़ने पड़ेंगे। चेंज फॉर फ्यूचर ये आपके पास तीसरा वर्ड है, एंड एनवायरमेंटल फोर्सेस। तो ये फोर कीवर्ड है जो स्ट्रैटेजिक चेंज में आप याद रखेंगे। अगर आपको ये रिमेंबर नहीं है, complicated and complex process, comics, change for future, environmental forces, तो आप आगे लिख नहीं पाएंगे। इस बात को अच्छी तरह से समझिएगा। अब हम कोशिश करते हैं कि आपको अच्छी तरह से फिर से एक बार कोशिश करें समझाने के लिए कि क्या होता है आप ही के जिंदगी से जोड़ के ये स्ट्रैटेजिक चेंज। जैसे कि आप लोग सभी टेंथ पास हैं? हाँ हाँ बिल्कुल टेंथ पास होंगे, टेंथ पास तो है ही ना। अरे यार जब टेंथ पास नहीं करे तो इस लेवल पे आए कैसे?
जाइए अपने टेंथ क्लास में और आप इमेजिन कीजिए उस समय का, इमेजिन क्या करना, रिकॉल कीजिए, आप रिकॉल कीजिए अपने टेंथ क्लास के रिजल्ट के बाद की कहानी। आज जब भी हमारे पास कोई आता है और हमसे जब कहता है, because we work as a therapist, as expert motivational speaker, तो जब भी हमें कोई कहता है कि हम थोड़ा परेशान है, बीपी हाई है, तो हम पहला सवाल पूछते हैं, आपका बच्चा क्लास इलेवेंथ में आया है क्या? आपका बच्चा हायर सेकेंडरी में आया है क्या? बिकॉज पेरेंट्स के बीपी यूं ही बढ़ने लगते हैं, बच्चे से ज्यादा परेशान हुआ है। आपके साथ भी हुआ होगा जब आप टेंथ का एग्जाम पास करे होंगे, उसका बाद का प्रोसेस आपके लिए काफी कॉम्प्लिकेटेड एंड कॉम्प्लेक्स हुआ होगा, है ना? साइंस लें, आर्ट लें, कॉमर्स लें, ह्यूमैनिटी लें, बहुत सारे हैं। ये एक बहुत बड़ा कॉम्प्लिकेटेड थॉट होगा, एक बहुत बड़ा कॉम्प्लेक्स प्रोसेस होगा चूज करना, ये कॉम्प्लेक्स प्रोसेस होगा। आप में से तो कई लोग दो तीन महीना साइंस में बैठे होंगे, फिर कॉमर्स में बैठे होंगे, फिर साइंस में बैठे होंगे, ये समझ में नहीं आता करे क्या, करे ना करें। ये बहुत ही कॉम्प्लेक्स प्रोसेस है, बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड प्रोसेस है। साइंस लूं, कॉमर्स लूं, आर्ट लूं, ह्यूमैनिटी लूं, क्या लूं क्या ना लूं, ये क्या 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 नहीं हुआ होगा। और मजे की बात सोचेंगे, सबसे मुश्किल तो तब हो जाता है जब आपके पास आपके टेंथ के एग्जाम में 98%, 99%, 95%, 96%, 90% से अब आ जाता है। हर कोई बच्चा इंटेलिजेंट है, ये तो साइंस वाला बच्चा है, ये तो डॉक्टर बनेगा, ये तो डॉक्टर बनेगा, ये तो इंजीनियर बाबू बनेगा, ये तो इंजीनियर बनेगा। अरे ये साला 98% आफत हो गया। कितना बड़ा कॉम्प्लिकेटेड प्रोसेस है वो, कितना बड़ा कॉम्प्लेक्स प्रोसेस है। साइंस लूं, आर्ट लूं, ह्यूमैनिटी लूं, कॉमर्स लूं, that's much. Oh my God, 90% के बाद तो आपके लिए तो इतना बड़ा कॉम्प्लिकेटेड हो जाता होगा कि मत पूछो। कई बार तो 98% टेंथ में आने के बाद खुद को गलतफहमी हो जाती है, अरे यार मैं तो इंटेलिजेंट हूं। और ये गलतफहमी में अगर आपने साइंस ले लिया और आपने देखा कि फर्स्ट यूटी में 25 में से 2 आए, वो सारा कॉन्फिडेंस 98 वाला, हम्म, हाँ, कई लोग यहां होंगे जो सीए ज्वाइन किए होंगे साइंस में इलेवन ट्वेल्थ करने के बाद, उनको ये बातें अच्छी तरह से समझ में आती होगी कि उस कॉम्प्लेक्स कॉम्प्लिकेटेड प्रोसेस को नहीं समझने का अंजाम क्या मिला। ध्यान से देखिएगा, जब आप टेंथ के बाद जब चूज करते हैं कोर्स, तो आप उस प्रोफेशन का मार्केट देखते हैं, उस कोर्स का मार्केट देखते हैं, उस कोर्स का फ्यूचर देखते हैं कि उसका फ्यूचर क्या है। लोग मेरे से पेरेंट्स भी पूछते हैं, मेरा बच्चा कॉमर्स पढ़ता है, आगे क्या है फ्यूचर? मैं बोलता हूं कि आपको क्यों लगता है कि साइंस वाले के पास ही फ्यूचर है? अरे फ्यूचर तो हर जगह हो सकता है। ये मतलब नहीं पड़ता कि आप क्या पढ़ते हो, ये मतलब रखता है कि आप कैसे करते हो। ये बहुत बड़ा एक रीजन है जो आपको समझना बहुत जरूरी है। लेकिन आप पेरेंट्स पूछते हैं, आजकल हमसे पेरेंट्स, आज ही सुबह सुबह एक फोन आया था, राठौर साहब मेरी बच्ची टेंथ में भी पास करके इलेवेंथ में आ रही है, अगर लॉ का करूं तो उसका फ्यूचर क्या है? अरे लॉ का फ्यूचर बहुत ज्यादा है, क्योंकि कॉर्पोरेट लॉ बहुत जम के चलेगा। मैं तो आपको भी कहता हूं, आप लोग सीए के साथ कहीं ना कहीं कोशिश कीजिए कि अदर भी एड ऑन होने लगे। अब वो कैसे करते हैं आप समझे हो, मैं नहीं बता सकता, लेकिन फ्यूचर की बात करना मेरा धर्म है जो आपको मैं बता रहा हूं। आप जब, जब आपको इलेवेंथ ट्वेल्थ में कोई कहता है सीए कर लो, तो आप कहते हो अरे यार पासिंग परसेंटेज क्या है, एक परसेंट आता है, दो परसेंट आता है, तीन परसेंट। और मजे की बात देखो, आप इनपुट किससे लेते हो, जो जिसको खुद को कुछ ज्यादा नहीं पता। तो ये क्यों पूछते हो परसेंटेज? बिकॉज ये जो चेंज आपके जिंदगी में आया है टेंथ के बाद, वो एक स्ट्रैटेजिक चेंज है। तभी तो ये सवाल आपके जेहन में आते हैं। अगर स्ट्रैटेजिक चेंज ना हो तो इतने सारे सवाल आने का फायदा ही नहीं होता। आपने कभी पूछा why do you do that, why do you ask some questions? आप कैसे कोसते हो? उस व्यक्ति को भी मैंने बोला, भाई कोई बात नहीं, तू क्लैट की कोशिश कर, तेरा क्लैट हो जाता है तो बहुत बढ़िया, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, फ्यूचर बहुत बढ़िया है। हर पेरेंट्स यही पूछता है, हर बच्चा यही पूछता है टेंथ के बाद, कौन सा लूं कोर्स, फ्यूचर क्या है, आगे क्या होगा, आगे का एनवायरनमेंट क्या है, आगे क्या नहीं। मैं आपको बता देता हूं, आने वाला कल, आने वाला हिंदुस्तान का कल बिजनेस का है, और उस बिजनेस में कोई भी व्यक्ति अगर बिजनेस का नॉलेज रखता है, चाहे वो लीगल हो, चाहे सेक्रेटेरिएट हो, चाहे कॉस्टिंग पॉइंट से हो, चाहे अकाउंटिंग पॉइंट से हो, चाहे ऑडिटिंग पॉइंट से हो, चाहे लीगल पॉइंट से हो, फ्यूचर है। क्योंकि आने वाला कल हिंदुस्तान में इंडस्ट्रियलाइजेशन बढ़ेगा और बढ़ेगा तो आपको काम मिलेगा। यही स्ट्रैटेजिक चेंज का प्रभाव है। तभी कहा जाता है कि स्ट्रैटेजिक चेंज फ्यूचर ओरिएंटेड होता है, फ्यूचर को देखता है, आने वाले कल के बिजनेस एनवायरनमेंट को देख के चलता है।
It is because आप इसलिए सवाल पूछते हो, why do you do, why do you do that, why do you ask some question? It is because it's your future, वो आपका कल है, फुल जिंदगी इस पे टिका हुआ है। आप क्या कहते हो, क्या कहते हो जरा बताना। अरे यार जिंदगी दाव पे लगी है, जिंदगी दाव पे लगी है। आप वही चूज करते हो जिसमें फ्यूचर आपको दिखता है, एनवायरनमेंट में उस व्यवसाय का, उस स्टडी का फ्यूचर दिखता है, एनवायरमेंटल, एनवायरनमेंट फेवरेबल होता है, आने वाला कल का एनवायरनमेंट उसके लिए वैलिड होता है, तभी आप उसके चूज करते हो। तो आपने देखा कि जब Strategic Change की बात आती है तो आपको चार कीवर्ड याद रखने हैं और उसी को याद करते हुए लिखना है। वन, कॉम्प्लेक्स प्रोसेस, टू, कॉमिक्स के बारे में, three, change for future, four, environmental forces. अब आप डिक्टेशन लिखिए, अब आप डिक्टेशन ले लीजिए। अगर आप कॉपी पे नहीं लिख पा रहे हैं तो आप पॉज करके कॉपी में जरूर लिख लीजिए। Dictation start now. Dictation. Strategic change is a complex process. Strategic change is a complex process that involve a corporate strategy that involve corporate strategy to focus on, to focus on new customer, new way to look at organizational development, new way to look at organizational development, new way to look at organizational development, new market, new market, new way of dealing, new way of dealing with intermediaries, new way of dealing with intermediaries, new way of dealing with intermediaries, new approach to competitors, new approach to competitors, new way to deal with suppliers, new way to deal with the suppliers, new product and services, new product and services, and new way of doing business, a new way of doing business. Paragraph change. A strategic change is a change for future.
A strategic change is a change for future based on anticipated environmental forces, based on anticipated environmental forces, based on anticipated environmental forces. The change in environmental forces, the change in environmental forces often requires, often requires business to make, business to make modification, modification in their, in their, in their existing strategies, existing strategies, existing strategies, and bring out, and bring out new strategies, bring out new strategies. ये आपका जब भी एग्जाम में आए तो आपको ये लिखना है, स्ट्रैटेजी चेंज का मतलब है। फिर से समरी में देखिए कि जो भी आप।